टूथ ब्रश मत करो, खर्चा बचेगा हम आजकल टूथ पेस्ट करते हैं कॉल गेट, क्लोज अप, पेप्सिदेंट, सिभाका, फॉरेंस ये बड़े महंगे हैं तीस रुपए का सो ग्राम तीन सो रुपए किलो हुआ के नहीं? गाए का गी 200 रुपए किलो टूथ पेस 300 रुपए किलो क्या मूर्ख लोग हैं इस देश के पढ़े लिखे सुपर इडियेट वो क्या करते हैं? 200 रुपए के लोग गाए का गी नहीं खाते और तीन सो रुपए किलो का पेस्ट रगड के दान्तों पे थूखते हैं वो कहते हैं हम बड़े स्मार्ट हैं मैं उनसे कहता हूँ और स्मार्ट बनो क्या करें? मैं कहता हूँ ये तीन सो रुपए किलो का पेस्ट इसको थूखते क्यों? इसी को रोटी पे लगा लगा के खालो गाई के गी से तो महंगा है कितना फल तू खर्चा कर रहा है 300 रुपई किलो का पेस मैंने एक दिन हिसाब निकाला था एक आदमी रोट जो ब्रश करता है न सबेरे का तो एक बार के ब्रश में देड़ से दो ग्राम टूथ पेस्ट इस्तेमाल होता है अगर वो आदमी 60 साल तक अपनी जिन्दगी के 60 साल तक ब्रश करता रहे तो एक आदमी का टूथ पेस्ट का खर्चा एक लाख चालीस हजार रुपई आता है 60 साल तक एक पेस्ट आता है 100 ग्राम 30 रुपई का जिन्दगी में वो जितने पेस्ट इस्तेमाल करेगा 60 साल में उसका हिसाब जोड़ा एक लाख चालीस हजार के आसपास खर्चा क्या फालतू खर्चा है बंद करो ये इसकी कोई जरूरत नहीं है ब्रश को पेस्ट लगा के लगणने की कोई जरूरत नहीं है फोखट का काम करो दातून करो दातून नीम की दातून बबूल की दातून पाकड की दातून करंज की दातून अमरूद की भी दातून होती है आम की भी दातून होती है बबूल की दातुन बारे तरे के पेड़ है उनकी दातुन करो टेक्स फ्री, कॉस्ट फ्री साइड इफेक्ट कुछ नहीं है एक्सपाइरी डेट कुछ नहीं है फोगट में मिलती है के नहीं एक एक दातुन तोड़ लो और दातुन तोड़के साथ दिन तक चलाओ उसको मैं तो एक दातुन साथ दिन कर लेता हूँ कैसे दातुन किया, चबाया, आगे का हिस्सा काट दिया फिर पानी में डाल की रखा, दूसरे दिन फिर कर लिया ऐसे साथ दिन चलती है एक बार क्या हुआ, एक IIT का लड़का मुझे पूछता है बहुत इंटेलिजन्ट होते हैं, IIT वाले में भाशन दे रहा था क्यान लोगा, क्या मूर्खता की काम करते हैं एक दात उनको साथ दिन करते हैं मैंने का, भाई तू ये बता, एक टूथ ब्रश को कितने दिन करता है उसने का, मैं तो साल भर तक करता हूँ मैंने का, तू महामूर्ख है मैं तो साथ दिन में बदल देता हूँ तू साल भर एक ही ब्रश को रगड़ता रहते बन करो ये ब्रश और ये ब्रश की मुश्किल पता है क्या है टूथ ब्रश होता है ना प्लास्टिक के उसमें ब्रसल्स होते है उनको जब हम रगडते हैं ना तो मसूडों पर उसका घर्शन होता है मसूडे सब छिल जाते हैं कमजोर हो जाते हैं जिनके मसूडे कमजोर होते हैं, उनके दात कमजोर हो जाते हैं, जिनके दात कमजोर हैं, उनकी जिन्दगी में कोई आनंद नहीं है। दूसरी समस्या क्या है कभी भी आप देखना टूथ ब्रश होता है ना उसमें जहां ब्रसल्स लगे रहते हैं ना वहां पीला पीला सफिद सफिद कच्रा जमा हो जाता है उस पे हजारों वाइरस आकर जिंदा बैठते हैं और रोज आप अपने मुह में डाल के क्या खतरना का कर रहे हो बंद करो अच्छा नहीं है और एक बात बता हूं यह जो टूथ पेस्ट है ना टूथ पेस्ट जिसको आप घिसते हो इसमें जहाग बहुत बनता है मालूम है जहाग तो वाशिंग पाउडर में भी बनता है कभी-कभी मैं लोगों से कहता हूं आप क्यों करते हैं तो जहाग तो शेविंग क्रीम में भी बनता है शेविंग क्रीम क्यों नहीं रखड़ते हैं अब मैं असली बात बताता हूं जिस वस्तू से शेविंग क्रीम में और वाशिंग पाउडर में जहाग बनता है वही वस्तू टूथ पेस्ट में मिलाई जाती है उसको कहते हैं स sodium laurel sulfate और ये ऐसा खतरना chemical है जो cancer कर देता है अब मैं आपको एक सच्चा ही बताता हूँ अमेरिका देश में यूरोप के देशों में toothpaste जब बजार में बेचा जाता है तो उस पर चेतावनी लिखी रहती है और उसमें कहा जाता है सावधान toothpaste करने से cancer होता है अंग्रेजी में लिखते है it is cancerous carcinogenic और अमेरिका यूरोप के toothpaste पे क्या-क्या लिखते हैं अंग्रेजी में लिखते हैं please keep out this toothpaste from the reach of the children below six years माने छे साल से छोटे बच्चे को ये toothpaste कभी मत कराना क्योंकि बच्चे उसे चाट लेते हैं वो cancer से मर सकते हैं फिर अमेरिका और यूरोप के toothpaste पे लिखते हैं in case of accidental ingestion please contact immediately poison control center माने गलती से paste अगर कर लिया बच्चे ने तो hospital लेके जाना उसको जहर है क्या जहर है उसमें chemical जिसका नाम है sodium laurel sulfate ये chemical एक बूंद अगर आपकी जीप पर गिरा दें तो जीप पर ही cancer हो जाता है मत करो आप ये बेकार है तो दात कैसे साफ करें दातुन से दातुन है ना पिपरिया में तो बहुत है मैं अभी रास्ते में आया इतने नीम के पेड़ है कि दातुन ही दातुन है यहां तो आपको तो कोई कमी नहीं तो दातुन करो दातुन ना मिले तो दंतमंजन करो दंतमंजन भी फोकट वाला करो खर्चानी करना फोकट वाला दंतमंजन घर में रसोई है वहां पे हल्दी है ले लो थोड़ी सी हल्दी और सरसों का तेल है वो भी डाल दो उसमें और थोड़ा सा नमक तीनों को मिलाओ दात पे गिसो सबसे अच्छा दंत मन जाए और एक दूसरा पताता हूँ गाय है गाय है उसका गोबर है गोबर को जला दो कैसे जलेगा पहले सुखाओ उसको छोटे कंडे बनाओ फिर जला दो तो राक निकलेगी उस राक में थोड़ा नमक मिलाओ थोड़ी फिटकरी मिलाओ और उसको दात पर गिसो उससे अच्छा दंतवंजन दुनिया में नहीं और एक तरीका बताता हूँ नीबू है ना नीबू हम सबजी में निचोड़ते हैं अब छिलका बच गया इसको फेकना नहीं छिलके को उलट दो अंदर का हिस्सा बाहर निकाल दो उस पे नमक रिकड़के ऐसे से दांतों पे गिसो दांत एक दम साफ और एक दो बात बताता हूँ जिनके दांत पीले हो गए आम का पेड़ देखा उसका पत्ता तोड़ लो आम के पेड़ के पत्ते को चबाओ थोड़ी दे चबाने के बाद वो चटनी जैसा होगा लुगदी बनेगी उसको दांतों पे रगड़ दो दांत एक दम किट-किट करने लगते है एक दम साफ ये सब फोकट का इलाज है है कि ने और नहीं तो कोई खरीदना है तो दंतमंजन खरीद लो बजार में बहुत मिलते हैं लाल दंतमंजन, काला दंतमंजन विको बज़दंती अब तो स्वामी जी का भी दंतमंजन आता है दिव्योग दंतमंजन वो ही ले लो आप वो ले ओगे तो आपका पैसा कम स्वामी जी के ट्रस्ट में जाएगा उसी से हम ये सब काम कर रहे हैं तो यहां तो दातुन करो नहीं तो दंतमंजन तूथपेस्ट बंद तूथब्रश बंद अब एक जानकारी और देता हूँ आपको ये जो तूथपेस्ट होते हैं कॉल्गेट, क्लोजप, पेप्सुडेंट, सिवाका ये ज़्यादातर तूथपेस्ट बनते हैं मरे हुए जानवरों की हड्डियों से हमारे देश में हजारों कतल खाने चलते हैं वहाँ गाय बेल भेस को काटते हैं उनका मास बजार में बिखता है उन जानवरों की हड्डियों को तूथपेस्ट बनाने वाली कमपनिया खरीदते हैं हड्डियों को धूप में सुखाते हैं बोन क्रेशर में डाल कर पाउडर बनाते हैं, फिर उसी से पेस्ट बनता है, फिर उसी को हम मुह में लगाते हैं, रोज सबेरे ही सबेरे, और जिस दिन उपवास होता है, तो जरूर, भगवान की पूजा करते हैं, सबेरे हड्डियों का चूरा मुह में लगाते हैं, अभी कै कैसे प्रसन्न होंगे भगवान बताओ बंद कर दो ये सब अच्छा नहीं ठीक है तो बहुत पैसा देश का बचेगा मैंने एक दिन हिसाब निकाला कि पेस्ट बंद कर दें ब्रश बंद कर दें जो पैसे बचेंगे अगर उतने से ही दातुन खरीदने लगें पचास पैसे की एक दातुन तो तीस लाख लोगों को दातुन बेचने का रौजगार मिल जाएगा इस देश ही आप कभी बंबई जाना बंबई बंबई के सब रेल वे स्टेशन में दातुन बिखता है एक रुपए का दो दो रुपए का तीन ये बंबई में हो सकता है तो पिपरिया में लगाओं हर साल कम से कम एक